हेलो एवरीवन, मैं हूं दीपिका। आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे class 10th की हिंदी पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो का पद्यखंड, जिसका तीसरा अध्याय है मनुष्यता, और इसके कवि हैं मैथिलीशरण गुप्त। तो आइए शुरू करते हैं। विचार लो कि मर्त्य हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यों मरो कि याद जो करें सभी। हुई न यों सुमृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया न आप के लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, मर्त्य का मतलब है जिसका मरना तय है, यानी कि मरणशील। सुमृत्यु मतलब गौरवशाली मृत्यु, वृथा मतलब बेकार या व्यर्थ, पशु प्रवृत्ति मतलब पशु का जैसा स्वभाव। अर्थात प्रस्तुत पंक्तियों में कवि मनुष्य जीवन के महत्व पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि मानव जीवन नश्वर है, अर्थात जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु भी अवश्य होनी है, इसलिए मृत्यु से भयभीत नहीं होना चाहिए। हमारी मृत्यु ऐसी होनी चाहिए कि मृत्यु के बाद भी लोग महान कार्यों के लिए हमें सदैव याद रखें। हमें कुछ ऐसा काम करना चाहिए कि लोग हमें मरने के बाद भी याद रखें। जो मनुष्य दूसरों के लिए कुछ भी ना कर सके, उसका जीना और मरना दोनों ही व्यर्थ है। हमारी मृत्यु भी लोक कल्याण के हित में होनी चाहिए। मरकर भी वह मनुष्य कभी नहीं मरता जो सिर्फ अपने लिए ही नहीं बल्कि दूसरों के लिए भी जीता है, क्योंकि अपने लिए तो जानवर भी जीते हैं। आगे कवि कहते हैं कि सच्चा मनुष्य वही है जो संपूर्ण मनुष्यता के लिए जिए, अर्थात दूसरों के हित के लिए जिए और उनकी भलाई करे। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, उदार मतलब दानी, बखानना मतलब वर्णन करना, कृतार्थ मतलब धन्य होने का भाव या सौभाग्य, कीर्ति मतलब यश, सृष्टि मतलब संसार या ब्रह्मांड, कूजती मतलब गूंजती है, असीम मतलब अनंत या विशाल, अखंड आत्मभाव मतलब सब में अपना दर्शन करना।
प्रस्तुत पंक्तियों में कवि उदारता के भाव पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि जो मनुष्य अपने पूरे जीवन में दूसरों के हित के लिए काम करता है, उस उदार व्यक्ति का गुणगान सरस्वती अर्थात पुस्तकों में किया जाता है। समस्त सृष्टि अर्थात पूरी दुनिया ऐसे उदार व्यक्तियों की आभारी रहती है। ऐसे व्यक्तियों की बातें एक जीवित व्यक्ति की तरह की जाती है और पूरी पृथ्वी उनकी पूजा करती है। कवि आगे कहते हैं कि वही व्यक्ति सही अर्थों में मनुष्य कहलाते हैं जो पूरे संसार को अखंड भाव और भाईचारे की भावना में बांधते हैं। क्षुधार्त रंतिदेव ने दिया करस्थ थाल भी, तथा दधीचि ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उशीनर क्षितिश ने स्वमांस दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, क्षुधार्त का मतलब है भूख से पीड़ित, करस्थ मतलब हाथ में, अस्थिजाल मतलब हड्डियों का ढांचा, उशीनर मतलब गांधार का राजा, क्षितीश मतलब राजा, स्वमांस मतलब अपने शरीर का मांस, अनित्य मतलब नश्वर, अनादि मतलब अमर, जीव मतलब आत्मा। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने उन महान दानवीर राजाओं का उल्लेख किया है जिन्होंने अपना पूरा जीवन दूसरों के हित के लिए त्याग दिया, जिस कारण उन्हें आज भी याद किया जाता है। कवि के अनुसार परमदानी राजा रंतिदेव तीव्र भूख से व्याकुल होते हुए भी उन्होंने एक भूखे व्यक्ति को देखकर अपने भोजन की थाली उसे दे दी थी और महर्षि दधीचि ने तो मानवता के हित के लिए अपने पूरे शरीर की हड्डियां वज्र बनाने के लिए दान में दे दी। गांधार देश के राजा उशीनर ने एक पक्षी के प्राण बचाने के लिए अपने शरीर का मांस दान में दिया। कुंती पुत्र दानवीर कर्ण ने अपने वचन की रक्षा के लिए अपने शरीर के अंग, कवच और कुंडल भी दान कर दिए। यह संसार नश्वर है और मानव जीवन क्षणभंगुर है, इसलिए भयभीत होने से कोई लाभ नहीं है। अर्थात जब आत्मा अमर है तो फिर मनुष्य को इस नश्वर शरीर के नष्ट होने से भय नहीं होना चाहिए। अतः सच्चा मनुष्य वही है जो संपूर्ण मानव जाति के लिए जीता है और मरता है। सहानुभूति चाहिए महाविभूति है यही, वशीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं मही। विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीत लोग वर्ग क्या न सामने झुका रहा। आहा यही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, सहानुभूति मतलब एक दूसरे के प्रति दुख के भाव को अनुभव करना। महाविभूति मतलब महान व्यक्ति की गुण रूपी पूंजी। वशीकृता मतलब सम्मोहित करना। मही मतलब पृथ्वी। विरुद्धवाद मतलब विरोधी बातें। विनीत मतलब झुका हुआ। लोक वर्ग मतलब लोगों के विभिन्न वर्ग। अर्थात कवि कहते हैं, मनुष्य का सबसे बड़ा धन है उनके मन में बसी हुई करुणा व दया का भाव। स्वयं ईश्वर भी ऐसे लोगों के साथ रहते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण महात्मा बुद्ध हैं। उनसे लोगों का दुख नहीं देखा गया तो वे लोक कल्याण के लिए दुनिया के नियमों के विरुद्ध चले गए। उनकी इस महानता व उदारता के लिए सारा संसार उनके सामने नतमस्तक हुआ और आज भी उन्हें पूजा जाता है। अतः बुद्ध के समान दूसरों के हित के लिए अपना त्याग करने वाला मनुष्य ही महान व परोपकारी बन सकता है। सच्चा मनुष्य वही है जो दूसरों के लिए जीता व मरता है। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ? त्रिलोकनाथ साथ हैं। दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, मदांध मतलब गर्व से अंधा, तुच्छ मतलब महत्वहीन, वित्त मतलब धन या संपत्ति, सनाथ मतलब जिसके साथ ईश्वर हों, त्रिलोकनाथ मतलब तीनों लोकों के स्वामी, दीन बंधु मतलब दोनों के रक्षक, अतीव मतलब अत्यधिक, अधीर मतलब जिसे धैर्य ना हो। अर्थात प्रस्तुत पंक्तियों में कवि यह समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि हमें भूलकर भी कभी अपनी संपत्ति या यश का घमंड नहीं करना चाहिए और ना ही कभी इस बात पर गर्व करना चाहिए कि हमारे अपने हमारी रक्षा के लिए हमारे साथ ही हैं। जरा सोच कर देखो, इस संसार में कोई अनाथ नहीं है। सबके ही सर पर भगवान त्रिलोकीनाथ का साया है, यानी कि भगवान त्रिलोकनाथ का हाथ सभी के सर पर है। वह ईश्वर दीनों का, गरीबों का सहारा है, दयालु है। उसकी शक्ति बहुत अधिक है। वह सबको सुरक्षा और सहारा देते हैं। अतः जो भी मनुष्य अपने मन में अधीरता रखता है, वह बहुत अभागा है। सच्चा मनुष्य तो वही है जो दूसरे मनुष्यों के काम आता है, उनके लिए जीता और मरता है।
अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही स्वबाहु जो बढ़ा रहे बड़े बड़े। परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमर्त्य अंक में अपंक हो बढ़ो सभी। रहो न यो कि एक से न काम और का सरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, अनंत मतलब असीमित, जिसका कोई अंत नहीं होता। समक्ष मतलब सामने, स्वबाहु मतलब अपनी भुजाएँ, परस्परावलंब मतलब एक दूसरे की सहायता से, अमर्त्य मतलब देवताओं की गोद या अंक, अपंक मतलब कलंक रहित काम, सरे मतलब काम निकले। अर्थात कवि के अनुसार इस कभी न समाप्त होने वाले या अपरिमित आकाश में असंख्य देवता अपने हाथ फैला करके उदार हृदय, दयालु और परोपकारी मनुष्यों के स्वागत के लिए खड़े हैं। इसलिए तुम्हें दूसरों का सहारा बनना चाहिए और सभी को एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए। कवि आगे कहते हैं कि सभी को कलंक रहित अर्थात कोई बुरा काम किए बिना अपना जीवन जीना चाहिए। इन्हीं गुणों की वजह से ही ईश्वर की गोद में बैठ पाओगे। ईश्वर की गोद का मतलब अमृतत्व प्राप्त करने से है। कवि आगे कहते हैं कि तुम इस तरह मत जियो कि एक दूसरे के किसी काम न आ सको, और सच्चा मनुष्य वही है जो अन्य मनुष्यों के काम आए। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयं भूपिता प्रसिद्ध एक है। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद हैं, परंतु अंतरैक्य में प्रमाणभूत वेद है। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, मात्र मतलब केवल, विवेक मतलब भले बुरे का ज्ञान, पुराण पुरुष मतलब पुराणों में जिसे पुरुष की संज्ञा दी गई, स्वयं भू मतलब परमात्मा, वाह मतलब बाहरी, अंतरैक्य मतलब आत्मा की एकता, प्रमाणभूत मतलब साक्षी, अनर्थ मतलब दुर्भाग्य, व्यथा मतलब दुख या पीड़ा, हरे मतलब दूर करना। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने बंधुत्व की भावना को मनुष्य की सबसे बड़ी विवेकशीलता माना है। कवि कहते हैं कि मनुष्य के लिए सबसे बड़ा विवेक यही है कि वह संसार के सभी मनुष्यों को अपना बंधु समझे। पुराणों के अनुसार सभी मनुष्यों के एक ही पिता हैं और वह स्वयं परमात्मा या फिर ईश्वर हैं। यह सच है, बाहरी कारणों के फलानुसार सबके कर्म भिन्न हैं, अर्थात जिसने जैसे कर्म किए उसे वैसा ही जन्म मिला, परंतु आंतरिक दृष्टि से सभी एक समान हैं।
स्वयं वेद इस आंतरिक एकता के साक्षी हैं कि सबकी आत्मा एक है। अतः संसार में यह सबसे बड़ा पाप है कि कोई व्यक्ति अपने बंधु का कष्ट ना हरे। सच्चा मनुष्य वही है जो अन्य मनुष्यों के लिए जीता है और मरता है। चलो अभीष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो पड़े उसे ढकेलते हुए। घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हों सभी। तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। शब्दार्थ, अभीष्ट मतलब इच्छित, सहर्ष मतलब प्रसन्नतापूर्वक, विपत्ति मतलब कठिनाइयाँ, विघ्न मतलब बाधाएं, हेल मेल मतलब मेलजोल, अतर्क मतलब तर्क से दूर, सतर्क पंथ मतलब सावधान यात्री, समर्थ मतलब शक्तिशाली, तारता मतलब उद्धार करता हुआ। प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से कवि ने संघर्षपूर्ण जीवन व्यतीत करते हुए लक्ष्य पथ की ओर आगे बढ़ते रहने की प्रेरणा दी है। कवि कहते हैं कि तुम जीवन में जिस मार्ग पर भी चलना चाहते हो, हंसी खुशी से चलते रहो। रास्ते में जो भी संकट आए, बाधाएं आए, उन्हें ढकेलते हुए आगे बढ़ते जाओ, परंतु यह ध्यान रखो कि तुम्हारा आपसी मेलजोल ना घटे, मित्रता और एकता का भाव कम ना हो, आपस में किसी भी तरह की भिन्नता या टकराव ना हो। मनुष्य के लिए सबसे बड़ी सामर्थ्य यही है कि वह दूसरों की उन्नति व कल्याण के साथ अपनी समृद्धि भी कायम रखे। और अंत में सच्चा मनुष्य वही है जो औरों के काम आए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका शुक्रिया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अध्याय के साथ। Thank you.